मैनपुरी उपचुनाव को लेकर शिवपाल यादव के बेटे आदित्य का बड़ा दावा सामने आ रहा है। मैनपुरी की जनता 2024 लोकसभा के चुनाव की नींव रखेगी, ये कह रहे हैं शिवपाल यादव के सुपुत्र आदित्य यादव। और आम चुनाव में समाजवादियों का परचम लहराएगा, ये भी उनका ही बयान है। मैनपुरी से डिंपल यादव बड़े वोटों से जीतेंगी, आदित्य यादव कह रहे हैं, और हमारी राजनीतिक दूरियां समाप्त हो गई हैं। आदित्य यादव, हमने देखा है कि अभी जो सभाएं हुई हैं, छोटी छोटी जो जनसभाएं हुई हैं, उसमें वो कितने सक्रिय थे और कई बार तो वो अखिलेश यादव के बहुत करीब देखे गए, उनसे कुछ कहते देखे गए, उन्हें कुछ बताते देखे गए। अब वो दावा कर रहे हैं कि ये नींव है मैनपुरी का उपचुनाव 2024 के आम चुनाव का, लोकसभा के आम चुनाव का। और वो ये भी दावा कर रहे हैं कि डिंपल यादव बड़े अंतर से मैनपुरी उपचुनाव जीत जाएंगी। एक बात और जो उन्होंने महत्वपूर्ण कही वो ये कि हमारी राजनीतिक दूरियां समाप्त हैं, खत्म हो चुकी हैं और मैनपुरी उपचुनाव समाजवादी पार्टी ही जीतेगी। मैनपुरी की जनता 2024 के लोकसभा चुनाव की नींव रखने जा रही है, यह दावा किया है आदित्य यादव ने।
ने पूरे एक्शन मोड में आ चुका है। शिवपाल सिंह ने बहू डिंपल को जब से आशीर्वाद दिया, ऐसे में जसवंत नगर विधानसभा बेहद महत्वपूर्ण विधानसभा मानी जा रही है और खुद शिवपाल सिंह ने अपने पुत्र आदित्य यादव और भतीजे अंशुल यादव जिला पंचायत को यहाँ की जिम्मेदारी दी है। भैया, जसवंत नगर बेहद ही महत्वपूर्ण सीट मानी जाती है, किस तरह चुनाव होने जा रहे हैं?
देखिए, जसवंत नगर विधानसभा जो मैनपुरी लोकसभा में है, ये जसवंत नगर का इतिहास वो रहा है कि समाजवादियों की नींव रखने का काम इस जसवंत नगर ने किया। जब नेताजी ने पहला चुनाव अपना लड़ा तो जनता ने अपने जेब से पैसा देकर नेताजी को चुनाव लड़ाने का काम किया और उसके बाद नेताजी ने उसको अदा करने का जिस तरीके से काम किया, पूरे प्रदेश नहीं पूरे देश के अंदर इस जसवंत नगर का, मैनपुरी का नाम किया। उसी तरीके से जब नेताजी का अब निधन हुआ है तो एक बार फिर इस जसवंत नगर को और इस मैनपुरी को मौका मिला है उस इतिहास को दोहराने का जो उस समय नेताजी के समय पर दोहराया था। तो मैं समझता हूँ कि ये इस जसवंत नगर की खुशनसीबी है कि आदरणीय डिंपल यादव जी के रूप में नेताजी के परिवार से, नेताजी की विचारधारा से जुड़े हुए प्रत्याशी को चुनने का और उनको आगे बढ़ाने का जो मौका मिला है, और इस मौके को हाथों हाथ जसवंत नगर की जनता ले रही है। बहुत बड़ी जीत, ज़्यादा नहीं, मैं इतना कह सकता हूँ कि जसवंत नगर से कम से कम 1 लाख वोटों की लीड से मैनपुरी में के उपचुनाव में आदरणीय डिंपल यादव जी जीतने वाली है।
भाजपा प्रदेश अध्यक्ष आज आए थे इटावा, उन्होंने कहा है कि समाजवादी भ्रम में जी रहे हैं। जसवंत नगर में जिस तरह नेताजी को वोट किया जाता था, अब डिंपल को दूसरी जाति वोट नहीं करेंगी।
देखिए, सभी समाज के लोग खुश हैं। भ्रष्टाचार उत्तर प्रदेश में और देश में ख़त्म हो चुका है। महिलाओं की सुरक्षा में कोई दिक्कत नहीं, जेवर पहन के रात में 2 बजे भी घूम सकती है और भ्रम में हम हैं।
क्या स्थिति उत्तर प्रदेश की, देश की है, क्या भ्रष्टाचार की स्थिति है, कितना बड़ी बड़ी घटनाएं हो जाती हैं गुजरात से लेकर दूसरे प्रदेशों के अंदर, और कहीं भी बात इनके ऊपर नहीं होती, कहीं भी जांच नहीं होती, दोषियों को जेल में नहीं बंद किया जाता, और भ्रम में हम हैं। जनता समझती है। मैं इतना ही बस कहना चाहूँगा कि आने वाले समय में 5 तारीख को वोटिंग का दिन होगा। मैनपुरी की जनता नींव रखने वाली है 2024 के जो आम चुनाव होंगे उसकी, और आम चुनाव में समाजवादियों का परचम लहराने वाला है, ये निश्चित तय हो चुका है। जसवंत नगर की जनता ने, करहल की जनता ने, किसनी की जनता ने, मैनपुरी की जनता ने।
Aditya Yadav ABP Ganga से बात कर रहे थे, वो आपने विस्तार में देखा और सुना। अब आपको सीधा वहीं लिए चलते हैं, नितिन उपाध्याय हमारे सहयोगी वहीं पर मौजूद हैं, लगातार इस उपचुनाव से जुड़ी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं, तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। इस सुबह वहां पर उपचुनाव के प्रचार का क्या माहौल है, क्या विशेष घटनाक्रम अभी तक हुआ है, क्या आगे पूरे दिन होने वाला है, ये हमें बताने जा रहे हैं नितिन उपाध्याय। नितिन।
देखिए बिल्कुल, देखिए लगातार कहा जाए समाजवादी वर्सेस जो भारतीय जनता पार्टी ये चुनाव हो रखा हुआ है, तेजी काफी आ चुकी है। सियासी तपिश इस समय मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में महसूस की जा सकती है और समाजवादी पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी, सभी ने पूरी ताकत झोंक रखी है। पूरा सैफई कुनबा जुटा हुआ है, पूरे प्रदेश से तमाम लोग, तमाम जो पार्टी पदाधिकारी हैं वो जुटे हुए हैं। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने भी कई सारे बड़े पदाधिकारी और मंत्रियों की ड्यूटी लगा दी है। खुद प्रदेश अध्यक्ष लगातार मैनपुरी लोकसभा का दौरा कर रहे हैं। कल वो जसवंत नगर में थे और आज वो किशनी और कहा जाए भोगांव के जो बूथ अध्यक्षों की मीटिंग किशनी में लेने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ करीब 2:30 बजे के करीब एक मीटिंग वो बूथ अध्यक्षों की मैनपुरी सदर और करहल के जो बूथ अध्यक्ष हैं दोनों विधानसभाओं के, वो करहल के माया रिसोर्ट में लेने वाले हैं। तो कुल मिला के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने पूरी तरह से कमान संभाल ली है। इसके साथ ही तमाम केंद्रीय मंत्री, तमाम जो कैबिनेट मंत्री हैं योगी सरकार में, वो लगातार डटे हुए हैं। तो ऐसे में अब तो बीजेपी के नेताओं का दावा है कि इस बार परचम फहराने वाला बीजेपी का इस कमल खिलने वाला है। तो वहीं समाजवादी पार्टी से जिस तरीके से बयान आ रहे हैं कि 2024 की में जो बदलाव की शुरुआत है वो मैनपुरी से होने वाली है और आज डिंपल यादव किशनी में करीब उनके 10 कार्यक्रम लगे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ करहल में आज अखिलेश यादव वोट मांगने जा रहे हैं। तो कुल मिला के कहा जाए ये जो इलेक्शन है बहुत ही रोचक मोड़ पर खड़ा हुआ है और पूरे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। मैनपुरी उपचुनाव बहुत रोचक होता दिख रहा है और अभी भी उसकी तस्वीरें सामने ही आ रही है। हमारे साथ बने रहिए नितिन आप।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।